Hello friends, welcome to Rain Bashera YouTube channel. कैसे हैं दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। Indian Passport के बारे में 2023 में कुछ नए अपडेट आए हैं। अब आप चाहे नया पासपोर्ट अपॉइंटमेंट लेकर बनवाना चाहते हो या आप पुराने पासपोर्ट होल्डर हो, आपके लिए बहुत लेटेस्ट अपडेट है भाई, ध्यान से सुन लीजिएगा। सऊदी अरब के एक नए कानून के बारे में आप लोगों को बताने जा रहा हूं जो कि लेबरों के हक में काफी हद तक सही है। ठीक है, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो के एंड तक बने रहिएगा बिना स्किप किए हुए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा और वीडियो को एक लाइक करके अपने भाई का सपोर्ट जरूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली अपडेट जो है वो है Indian Passport वालों के लिए। यहाँ पर अगर आप नया पासपोर्ट अपॉइंटमेंट लेने के लेने जा रहे हो और लेकर के बनवाना है, आपको पूरा प्रोसेस करना है, तो पुलिस वेरिफिकेशन से लेकर के सारी डिटेल नई अपडेट के थ्रू बता दी गई है। क्या है, जब आप अपॉइंटमेंट लें तो सबसे पहले आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि आप अपने पासपोर्ट में सरनेम और नाम दोनों डलवाएं। इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर ये दोनों में से एक भी नहीं है तो वीजा फिर आपका स्टाम्प नहीं होगा, क्योंकि यूएई यानी दुबई समेत 10 देशों ने इस पर कंफर्मेशन दे दी है भाई, तो दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, उसके साथ साथ अगर आप पासपोर्ट का अपॉइंटमेंट लेते हैं तो एक चीज का आपको और ज्यादा ध्यान देना है। ये दूसरी बात बता रहा हूं आपको, ध्यान ये देना है, जब आप अपना अपॉइंटमेंट लें तो अपॉइंटमेंट के समय में आपको पता है कि एक डेट अपॉइंटमेंट में दिया जाता है, इस टाइम में इस दिन में आपको फलाना तारीख में आपका अपॉइंटमेंट है, आपको वहां पहुंचना है। ठीक है, तो ये चीज फिक्स करने से पहले आप अपने सारे आगे पीछे काम काज सब सोच लीजिएगा कि हाँ मैं इस डेट में पहुंच सकता हूं या नहीं पहुंच सकता हूं, इस समय पहुंच सकता हूं या नहीं पहुंच सकता हूं। अगर आप पहुंच सकते हो तभी वो फिक्स डेट लीजिएगा, वरना आप उसको दूसरे डेट में रीशेड्यूल नहीं कर पाओगे। अगर आप एक बार अपॉइंटमेंट ले लिए तो आपको वो रीशेड्यूल नहीं होगा कि भाई मैं उस दिन नहीं पहुंच पाऊंगा तो एक काम करो, दो दिन पहले आप पहुंच गए वहां पर और वहां पहुंचने के बाद भाई इसका थोड़ा टाइमिंग अलग कर दो, तो ये नियम अब चेंज हो चुका है, आप उसको रिशेड्यूल नहीं कर पाओगे। तो जो आपके पास में पड़ोस में जहां से आप अपॉइंटमेंट लोगे, जो 1500, 2000, 1700, 1800 जो भी लोग लेते हो, वो आपका पैसा नाजायज जाएगा, आपको अपॉइंटमेंट दोबारा से लेना पड़ेगा। ठीक है, ये 2023 में रिशेड्यूल का सिस्टम बंद कर दिया गया है। अब तीसरी अपडेट, आप अपॉइंटमेंट लिए, पासपोर्ट क्लियर हुआ, यहाँ से ये अपॉइंटमेंट क्लियर हुआ, उसके बाद में आप गए वहां पर पासपोर्ट ऑफिस में। पासपोर्ट ऑफिस जाने के बाद में आप वहां पर सारा कुछ क्लियर करके आ गए। आने के बाद में जब पुलिस वेरिफिकेशन होता है ना, तो पुलिस वेरिफिकेशन के लिए पहले क्या होता था कि कोई आपके घर पे संदेशा दिलवा देते थे किसी होमगार्ड से या किसी किसी के जरिए, या कई बार फोन भी आ जाता था, ठीक है, कि आप यहाँ पर आकर अपना डॉक्यूमेंट जमा कीजिए। तो वहां क्या होता था, कुछ पैसे वैसे लेकर के, हकीकत बात बता रहा हूं, मैंने ट्वीट भी इस पर किया था, पैसे वैसे लेकर के और उसके बाद में आपको साइन कर, आपके फॉर्म पर साइन करके वो भेज देते थे। ठीक है, लेकिन अभी ये नियम चेंज हो गया है, अब पुलिस वाले आपके घर जाएंगे भाई इस चीज को करने के लिए, तो थोड़ा ध्यान रहे, नहीं तो कोई लेने के देने पड़ जाए तो आप पुलिस वेरिफिकेशन भी दूसरी तरीके से होने वाला है। अच्छा, 2023 में आप लोगों को पता है कि पासपोर्ट का अपॉइंटमेंट लेने के लिए काफी सारे नए नए नियम बनाए गए हैं। अपॉइंटमेंट को लेकर के, पीसीसी के अपॉइंटमेंट को लेकर के काफी सारे नियम कानून बनाए गए हैं। लेकिन इसमें से एक अच्छा अपडेट ये भी हो गया है कि अगर कोई दुकानदार यानी जनसेवा केंद्र वाले अक्सर लोग पासपोर्ट का अपॉइंटमेंट लेते थे, तो आपको ध्यान देना है कि अगर आपको वहां पर नहीं जा सकते या नहीं जाना चाहते या नहीं जा पा रहे हैं, तो आपके नजदीक में अगर जो डाकखाना है यानी पोस्ट ऑफिस होता है, वहां पर आप जाकर के अपॉइंटमेंट ले सकते हो। वैसे ये अच्छी अपडेट है इसलिए क्योंकि अब अपॉइंटमेंट के लिए ज्यादा मारा मारी करने की जरूरत नहीं है। कई बार लोग घुमा देते थे, आज आना कल आना, ये नहीं है वो नहीं है, ऐसा है वैसा, क्योंकि अकेले का फायदा उठाते थे। तो अभी ये चीज अपने पासपोर्ट आप यानी पोस्ट ऑफिस से इसका अपॉइंटमेंट आप पासपोर्ट का ले सकते हो नॉर्मल तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप चाहे ये पीसीसी का हो चाहे पासपोर्ट का हो। और दोस्तों पासपोर्ट के आखिर में जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूँ यह है तत्काल पासपोर्ट वालों के लिए। इनके लिए एक अपडेट दी गई है, अगर आपकी उम्र 18 साल से ऊपर है तो आपका तीन अपॉइंटमेंट सॉरी तीन डॉक्यूमेंट लगेगा। वो तीन डॉक्यूमेंट में आधार कार्ड होना चाहिए आपका और डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। उसका तीसरा डॉक्यूमेंट आप कोई सा भी ले सकते हो, ठीक है। वहीं पर अगर आपकी उम्र 18 साल से कम है तो आपके लिए डेट ऑफ बर्थ और आधार कार्ड यही दोनों आईडी पर यानी पर्याप्त है। इसको ले जाकर आप वहां पर दे करके अपॉइंटमेंट लेकर के क्लियर करके आप अपना पासपोर्ट बनवा सकते हो। अब दोस्तों जो दूसरी अपडेट आप लोगों को देने जा रहा हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भी सऊदी में काम करने वाले लोगों के लिए मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स के तरफ से एक यानी सऊदी लेबर लॉ के तरफ से एक अपडेट जारी किया गया है कि अब बहुत से लोगों का ऐसा सवाल हो जाता था कि सर मैं अगर अपना किसी तरफ कफाला कराता हूं या कोई जॉब चेंज करता हूं या मेरा अकामा का फीस है या प्रोफेशन चेंज करने का फीस है या किसी भी प्रकार का फीस है, किसी भी प्रकार की चीजें अगर हो रही हैं, उसका जो फीस लग रहा है उसको कौन पे करेगा। तो देखिए यहाँ पर आप लोगों का सवाल तो इस तरीके से था, लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स ने जो अपडेट दिया है ना वो कुछ अलग तरीके से ही दिया है। तो आपको गल्फ इंडियन न्यूज का एक आर्टिकल आपको यहाँ फोटो दिखाता हूँ, आप फोटो देख लीजिएगा। यहाँ पर बताया गया ministry of human resource and social development ने इन बातों की पुष्टि की, बताया है कि जितने भी गैर मुल्की हैं उनके प्रोफेशनल बदलने से यानी प्रोफेशन बदलने के समय दिया हुआ शुल्क नियोक्ता भी चुकाएगा। यही नहीं, इसके अलावा कई तरीके के ऐसे मौके होते हैं जिनका शुल्क नियोक्ता यानी एम्प्लॉयर ही चुकाता है, ठीक है। रेजिडेंसी यानी इकामा शुल्क, वर्क, वर्क लाइसेंस जो फीस होता है या इकामा शेड्यूल करना यानी इकामा रिन्यूअल करना या लाइसेंस बनवा रहे हो उसका फीस, जितना भी होता है ये सारा कुछ तो एम्प्लॉयर का होता ही होता है। बहुत से लोग ऐसे हैं जो नहीं देते हैं, भाई लाइसेंस बनवाना है तो बोलते हैं जाओ अपना पैसा लगाओ लाइसेंस बनवा लो, हम क्या होगा कि ये यहाँ से आपको एनओसी बना कर दे देंगे जो आप अपना लाइसेंस बनवा सकते हो, लेकिन इसका फीस आपको देना होगा। लेकिन ये ministry of human resource Saudi का लेबर लॉ जो है ये खुद कहते हैं कि भाई इस ये आपके अधिकार है, ठीक है, इसको आप ले सकते हो। अभी यही बात नहीं खत्म होती है, यहाँ पर पॉइंट की बात यह है कि देखिए जब आप छुट्टी जाते हो या फिर छुट्टी आते फाइनल एग्जिट जाते हो तो उस पर टिकट का, छुट्टी का पैसा, ये सारा कुछ देना होता है इन्हीं का। हालांकि देते भी हैं, ऐसा नहीं है कि छुट्टी का भी पैसा हमें ही देना होता है, क्योंकि बहुत से लोगों ने अलग अलग तरीके से आपको समझा दिया ना कि यार छुट्टी का पैसा दे, ये है वो है। भाई छुट्टी का पैसा तो कंपनी वाले ही देते हैं, ये जहां तक सबको पता है, चाहे आप कंपनी में काम करो चाहे किसी कफील के पास काम करो। सही बात है कि नहीं सही बात है, कमेंट कीजिएगा एक जरा। उसके साथ साथ में दोस्तों आप लोग को पता होना चाहिए एक चीज, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, जब भी आप किसी कंपनी से काम छोड़ रहे हो ना, ये बात ध्यान ध्यानपूर्वक सुनना, कहीं किसी भी कंपनी से अगर आप काम छोड़ रहे हो तो भैया वहां से आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लेना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। क्यों ये बता दूं, क्योंकि आप जब दूसरे कंपनी में या दूसरे जगह कहीं नकल कफाला ना लेना चाहते हो या दूसरी कंपनी में आना चाहते हो तो वहां पर आपसे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा जाएगा। वैसे कंपनी वालों को ये कोई अधिकार नहीं है कि इसका आपसे कोई फीस लें, इसका कोई शुल्क लें, लेकिन आपको बता दें आप कुछ भी हो लेकिन एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लेना मत भूलिए। चाहे आप रिजाइन करके जा रहे हो, चाहे जैसे जो भी जिस भी कंडीशन में हो ना, अगर आप जा रहे हो तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपके लिए बहुत महत्व रखता है, तो भाई इसको लेना मत भूलिएगा। तो I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। वीडियो को अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं प्लीज पेज को फॉलो कर लीजिएगा और अपने आपके मन में कोई सवाल तो कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।